हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी दोस्तों का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों मैं आप लोगों को आज के इस वीडियो में M.Com Semester 4 के जो स्टूडेंट है, जो मैनेजमेंट के स्टूडेंट है, उनका जो सब्जेक्ट है सप्लाई चेन मैनेजमेंट लॉजिस्टिक का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड करवाने वाला हूँ, जो अब भी परसों से शायद एग्ज़ाम चालू होने वाला है, ट्वेंटी फिफ्थ से एग्ज़ाम चालू होने वाला, पहला पेपर आपका यही है। और मैं आप लोगों को बता दूं जो सेमेस्टर 4 के स्टूडेंट हैं एमकॉम के, कि मैंने सेमेस्टर 1 के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड की है और उन स्टूडेंट का कहना है कि सर आपके पेपर में से 80-85% क्वेश्चन आए हैं। ज़रूरी नहीं कि आपके भी सब पेपर में ये 80-85 क्वेश्चन आ जाए, 80% 85% क्वेश्चन आपके भी पेपर में आ जाए, ठीक है। हो सकता है 50% आए, 60% आए, लेकिन जो M.Com Part 1 के थे उनमें आए हैं। और ये वो बच्चों ने तो कहा है, साथ ही साथ मैंने खुद पेपर चेक करके उसका वीडियो बना के ऑलरेडी अपलोड किया है और जिस पे मेरे वेबसाइट पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बैंक भी प्रोवाइड किया गया था Suraj Patel education dot com पे। साथ ही साथ उसके मैं वीडियो भी बना के बता रहा था। लेकिन दोस्तों इस वक्त फ़िलहाल तो मैं गांव में आ चुका हूँ, ना ही मेरे पास कोई टेक्नोलॉजी है, ना ही लैपटॉप है, ना ही पीसी है, ना ही बोया का माइक है कि मेरी वॉइस क्वालिटी आपको अच्छी मिल पाए। तो ये सब चीज़ के लिए आपको दिल से सॉरी। मेरे पास एक मोबाइल है और मोबाइल पे इस वक्त मैंने पीडीएफ मंगा लिया और उस पीडीएफ से ही वीडियो बना के दोस्तों मैं आप लोगों को आपके एग्ज़ाम तक हेल्प करूंगा। इस वक्त ना ही मैं कोई पीपीटी बना सकता हूँ, ना कुछ कर सकता हूँ, क्योंकि मोबाइल से वो सब काम ऑपरेट नहीं हो पाते अच्छे तरीके से। तो फिलहाल तो मैं अभी पीपीटी दिखा रहा हूँ और पीपीटी पे क्वेश्चन आंसर आपको दोनों दिखेंगे, ठीक है। मैं आपको 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूँ। हाँ, जो भी मेरे से ये पीडीएफ बाय करता है डेफिनेटली कि इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन अवेलेबल होते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा दूं कि मेरे पीडीएफ में कितने क्वेश्चन अवेलेबल है, 32 क्वेश्चन अवेलेबल है और सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेकिन आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको सिर्फ 20 क्वेश्चन देने वाला हूँ। जो भी बच्चा मेरे से पीडीएफ बाय कर रहा है उनको एक्स्ट्रा बेनिफिट दिया जा रहा है। मैं पीपीटी बना के पूरे क्वेश्चन दिखाता था, लेकिन आज के वीडियो में मैं पीडीएफ से बताने वाला हूँ। रीज़न कि मेरे पास टेक्नोलॉजी इस वक्त अवेलेबल नहीं है। तो चलिए दोस्तों हम पहला क्वेश्चन देखते हैं जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Explain the features of S C M in detail. ठीक है, आपको ये क्वेश्चन डेफिनेटली करना है। 20 क्वेश्चन जो भी दे रहा है दोस्तों रियली काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और प्लीज़ जब भी आपका एग्ज़ाम हो जाए मुझे व्हाट्सअप पे आपके पेपर ज़रूर सेंड करना कि मैं चेक कर सकूँ कि कितने क्वेश्चन हमारे इस पीडीएफ से आए हैं, क्योंकि इसी तरीके से हमने M.Com Part 1 के स्टूडेंट का किया था और काफ़ी क्वेश्चन मिल गए थे और काफ़ी मतलब 86% यार क्वेश्चन मेरे ही यही पीडीएफ में से पेपर में आए हुए थे। दोस्तों आपको जो सेकंड क्वेश्चन है वो है explain the principle of S C M in detail. Principle तो दोस्तों आप लोगों को 100% करके ही जाना है, आंसर भी आपको दिख रहा है, लेकिन मैं आंसर आपको इतना नहीं दिखा रहा हूँ, मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूँ, मैं आंसर नहीं दे रहा हूँ। आंसर अगर आपको चाहिए तो 10 क्वेश्चन के आंसर मैंने मेरे वेबसाइट पे पुट किए हुए हैं, Suraj Patel education and Mumbai university idol पे, तो आप जाइए वहाँ से आराम से आप अपना क्वेश्चन देख सकते हैं। बस ये पीडीएफ का प्रॉब्लम यही है कि मेरे को ऊपर नीचे करना पड़ता है क्वेश्चन देखने के लिए। देखिए क्वेश्चन नंबर 3 इधर है, 3 है explain in detail the process of S C M is contemporary business scenario. ये करके जाना, मैं इसको 70-30 का रेशियो देखूंगा कि 100% आने के चांस थोड़ा तो मेरे को मुश्किल लगते हैं, लेकिन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके लिए आपको दिया 70% आने के चांस है। क्वेश्चन नंबर 4 ये जरूर करके जाना, explain the concept of organise is S C M in detail. दोस्तों अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे। तो क्वेश्चन नंबर 5 है दोस्तों explain in detail forecast in S C M and the need for the same in business. Important question है दोस्तों, करके जाना। अगर मैं इसका आंसर देखूं तो इस तरीके का आंसर है, आपको इस वक्त स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा, और ये आंसर मेरे वेबसाइट पे ऑलरेडी दोस्तों दिए हुए हैं, तो आपको इधर नहीं भी देखोगे तो भी चलेगा, सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए। इसके लिए मैं पीडीएफ से आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट दिखा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 7 जो है दोस्तों, explain the factors of selecting a suitable channel in a business scenario. Question number 8 पे जाते हैं दोस्तों हम। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 8, दोस्तों टेक्नोलॉजी ना होने की वजह से इतना टाइम लग रहा है, नहीं तो अब तक पी, अपना पीपीटी बनाया होता तो फटाफट एक एक क्वेश्चन आपके सामने आ गया होता। तो क्वेश्चन नंबर 8 है दोस्तों, characteristic of global supply chain. Question number 9 पे जाते हैं दोस्तों हम इस वक्त। क्वेश्चन नंबर 9 पे आ चुके हैं, global perspective goal and function of performance measurement. ये जरूर करके जाना दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने है। <clears throat> दोस्तों वॉइस में थोड़ा प्रॉब्लम आ ही रहा होगा, ठीक है, क्योंकि गांव में उस समय, सॉरी ये सब चीज़ों के लिए। Write a brief note on form of supply chain network, ठीक है। अब हम क्वेश्चन नंबर 11 देख रहे हैं दोस्तों। आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, अगर मेरी मेहनत अच्छी लग रही है ना दोस्तों, एक रिक्वेस्ट रहेगा कि चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, जरूर कीजिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को जरूर शेयर कीजिए। क्वेश्चन नंबर 11 काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर शॉर्ट नोट की बात करूँ तो global supply chain short note ये आपको जरूर करके जाना चाहिए, और अगर आपने ब्रीफ क्वेश्चन किया होगा तो ये क्वेश्चन डेफिनेटली खुद ब खुद कवर हो जाएंगे दोस्तों आपके। क्वेश्चन नंबर 12 की बात करूँ तो explain method of measure the efficiency of domestic supply chain network.
इस तरीके से जो भी पीडीएफ बाय करता है दोस्तों आपको फोटो मतलब इमेज, वर्ड प्रॉपर एक वे में मिलता है। तो अगर आप मेरे से पीडीएफ बाय करेंगे तो और एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपके चारों सब्जेक्ट के पीडीएफ बाय कर लेना। मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फिर आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि क्या पता मैं अभी कितनी बार वीडियो बना पाऊँ, इधर नेटवर्क नहीं होते, लाइट नहीं होते, तो काफ़ी इशू हो रहे दोस्तों कि शायद वीडियो मेरा रेगुलर बेस पर मैं ट्राई करूँगा आपके एग्जाम में पूरा हेल्प करने की। दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, write a brief note on the economic impact of S C M. तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे चलते हैं, role of customers in strategic supply and management. Question number fifteen की बात करूँ तो दोस्तों customer, customer perspective of S C M notes short note आपको तैयारी करके जाना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है शॉर्ट नोट बेस पे, balance score card short notes. जहाँ शॉर्ट नोट है दोस्तों मैंने शॉर्ट नोट्स लिखा हुआ है उधर। तो क्वेश्चन नंबर एटीन है, write a note on three C S. ये दोस्तों आपको हंड्रेड परसेंट करके जाना है, मैक्सिमम चांस है कि ये शॉर्ट नोट आपके एग्जाम में आएगा ही। देखिए मैं अपने एक्सपीरियंस बेस पे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बाद भी एक्स्ट्रा एडवांस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको मैं बता रहा हूँ कि ये आपको करना जरूरी है। Discuss on changing the logistic environment, logistical environment. Question number nineteen है दोस्तों, write a note on reverse logistic. Question number twenty और लास्ट ऑफ लिस्ट है हमारा ये, और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है कि इम्पोर्टेंट ऑफ इन्वेंटरी कंट्रोल। दोस्तों ये ट्वेंटी क्वेश्चन मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, ये ट्वेंटी क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में तैयारी करके जाना है। जो भी पीडीएफ बाय कर रहा है दोस्तों आपको थर्टी टू क्वेश्चन मिलेगा, और जो थर्टी टू क्वेश्चन मेरे से यार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे अलावा कुछ और पढ़ाई भी नहीं करना है। अगर आप लास्ट मोमेंट पे स्टडी कर रहे हो तब भी मेरा पीडीएफ आपको बहुत यूज टू होगा, और इसके अलावा कुछ और पढ़ाई करने की भी जरूरत नहीं होगी। ये आपके ही यूनिवर्सिटी के बुक्स से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकाले गए हैं, उसके आंसर सब चीज़ एकदम प्रॉपर वे में रखा गया है दोस्तों, और आपको काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज होगा। जो भी पीडीएफ बाय कर रहा है मैक्सिमम, मैक्सिमम क्वेश्चन इसी में से फंसने वाला है। और जो मैंने ट्वेंटी भी क्वेश्चन दिया जो फ्री में करने वाले स्टूडेंट, उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है कि इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आपके भी एग्जाम में आएंगे। तो I hope दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया, अच्छा लगा है तो यार ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करो, लाइक करो, और यार कुछ भी हेल्प की ज़रूरत हो तो प्लीज़ व्हाट्सअप पे नहीं, वीडियो पे कमेंट ज़रूर करना। मैं आपके वीडियो मतलब यूट्यूब चैनल पे ज़रूर कमेंट करना, मैं आपके कमेंट का 24 फोर आवर्स में ज़रूर रिप्लाई दूंगा। और थोड़ा मुश्किल है क्योंकि जहाँ हूँ इस समय तो प्रॉपर नेटवर्क नहीं है, लेकिन मैं ट्राई करूँगा। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर आप उधर से मुझे मैसेज करके पीडीएफ बाय कर सकते हो। थैंक यू सो मच दोस्तों, फिर से मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद जय भारत दोस्तों।